हेलो फ्रेंड्स, तो NCLEX SAUNDERS अपनी जो नाइन्थ एडिशन है उसकी थ्योरी क्लासेस चल रही थी, जिसमें अपना tenth chapter vital sign and laboratory reference interval के तीन पार्ट जो है वो अपलोड कर दिए मैंने। आज का लास्ट पार्ट है जिसमें अब तक अपन ने पढ़ा वाइटल साइन अपन ने स्टडी कर लिए थे complete, temperature, pulse, respiration, BP, then pulse oximetry, then pain and its management. ये इतनी चीज़ें अब तक अपन ने स्टडी कर ली थी, ठीक है। आज का जो अपना टॉपिक है, लास्ट का बचा हुआ पार्ट है, that is laboratory reference interval, ठीक है। देखिए अब इसमें वेरियस जो लैब वैल्यूज़ है वो अपन स्टडी करेंगे। सबसे पहले इसमें दे रखा है sodium and serum potassium, serum sodium and serum potassium. देखिए ये जो दो कंटेंट है ना, ये मैंने फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट में कंप्लीट करवा दी है, ठीक है। ये दो ही नहीं, बाकी के जितने भी इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, जितने भी, अ, सोडियम के रिगार्डिंग, जितने भी पोटेशियम के रिगार्डिंग MCQs बनते हैं, वो सारे के सारे मैंने फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट जो NCLEX का ही टॉपिक है उसमें मैंने कंप्लीट कराई हुई है, ठीक है। यहाँ पे भी है, लेकिन यहाँ पे थोड़े, अ, कम विस्तृत रूप में है, इसलिए मैंने फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट ये वाला जो चैप्टर है इसमें ये कंप्लीट विस्तार में कराया हुआ है मेरा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपन चलते हैं इसी टॉपिक में आगे। टेबल नंबर 10.1, एक अच्छी सी टेबल दे रखी है बड़ी सी, ठीक है ना, सारणी दे रखी है। तो उसमें बताया हुआ है कि ऑब्टेनिंग ब्लड सैंपल, किस प्रकार से ब्लड सैंपल जो है वो अपने को ऑब्टेन करना चाहिए। आप ये टेबल जरूर देखना, NCLEX की जो पीडीएफ है उस NCLEX वाली पीडीएफ में टेबल नंबर 10.1 ये पीडीएफ, ये जो टेबल है ये देखना, ठीक है। इसमें दे रखा है किस प्रकार से अपन ब्लड सैंपल ऑब्टेन कर सकते हैं। तो दो तरीके हैं, एक तो पेरीफेरल आईवी इंट्रावेनस जो लाइन है वहाँ से कैसे सैंपल लेना है, और दूसरा तरीका है सेंट्रल आईवी, ठीक है। सेंट्रल लाइन जो है उससे अपने को किस प्रकार से अपन ब्लड जो है वो सैंपल ले सकते हैं। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे पेरीफेरल आईवी लाइन, ठीक है। तो देखिए क्या क्या सीक्वेंस रहेगा प्रॉपर, हालांकि बहुत बड़ी टेबल है लेकिन मैंने शॉर्ट तरीके से एक एक जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो सारे कलेक्ट किए हुए हैं। देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, चेक और क्रॉस मैच द डाटा। तो जब भी अपने को सैंपल लेना होता है तो अपन क्या करेंगे, डॉक्टर का जो ऑर्डर है, प्रिस्क्रिप्शन है, उसको अपन जरूर चेक करेंगे कि पर्टिकुलर पेशेंट का जिसका अपन लेना चाहते हैं ये वही पेशेंट है ना, पहला काम। Then explain the procedure to the patient and purpose. Patient को पर्पज बताएंगे, बताएंगे कि सैंपल जो है ब्लड का वो ले रहे हैं, क्यों ले रहे हैं, ये अपन पेशेंट को जरूर बताएंगे। चलिए next, wear the gloves, gloves पहनना है अपने को। अप्लाई द टोर्निक्वेट, जहाँ से ये हैंड है मान लीजिए, ठीक है, ये कोहनी है, ठीक है, ये अपना जो पाम है, ठीक है। मान लीजिए मेरे को बेसिलिक वेन से सैंपल लेना है तो टोर्निकेट जो है वो अप्लाई करेंगे अपन, ठीक है। कहाँ करेंगे, इस, इस कोहनी वाले साइड से, इस बे-, अ, जो क्यूबाइटल रीजन है इस रीजन से 10 से 15 सेंटीमीटर अबो, ठीक है, यहाँ अपन टोर्निकेट अप्लाई कर देंगे, ठीक है। चलिए टोर्निकेट कितना, 10 to 15 centimetre above the IV site. Next, Scrub with antiseptic lotion या सॉल्यूशन, एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन जो है उससे अपन क्या करेंगे, पर्टिकुलर साइट को क्लीन करेंगे। Then flush IV with five M L normal saline solution. Sample लेने से पहले हमेशा, सैंपल लेने से पहले और सैंपल लेने के बाद में ये रूल ये रहता है, बिफोर एंड आफ्टर सैम्पलिंग क्या रूल क्या रहता है कि दोनों बार अपने को क्या करना होता है, नॉर्मल सलाइन सॉल्यूशन जो है वो इंस्टिल करना होता है, ठीक है, फ्लश करना होता है। Then aspirate the blood five to ten M L. Then अपन क्या करेंगे, एक जो फ्रेश सिरिंज है उसके अंदर अपन five to ten M L क्या कर लेंगे, ब्लड को एस्पिरेट कर लेंगे and pour it into pour into collection tube. जो कलेक्शन ट्यूब होती है इस प्रकार की सैंपल कलेक्शन ट्यूब जो होती है, इस कलेक्शन ट्यूब में अपन क्या करेंगे, ब्लड को डाल देंगे, ठीक है, and send to the laboratory, lab को अपन सेंड कर देंगे, ठीक है। तो ये कंप्लीट प्रोसीजर रहता है पेरिफेरल इंट्रावेनस लाइन से अपने को जब सैंपल लेना हो तब। अब अपन बात करेंगे सेंट्रल आईवी लाइन। तो एकदम जिस जिस प्रकार से अपन पेरिफेरल साइड से अपन जो सैंपल लेंगे, ठीक उसी तरह से सेंट्रल जो लाइन है उससे भी अपन सैंपल लेंगे, कोई डिफरेंस नहीं है। बस इतना ही है कि ये अपनी सेंट्रल वीनस जो है, सेंट्रल जो वेन है कौन सी वाली, ये मैं कोशिश कर रहा हूँ, गलत बन गया थोड़ा एग्जाम डायग्राम, ठीक है। ये मान लीजिए इंडिविजुअल का, ठीक है, ये नेक वाला रीजन है। तो ये जो नेक वाली जो सबक्लेवियन आर्टरी है जहां से सेंट्रल लाइन डाली हुई है, इस आर्टरी के माध्यम से ही क्या किया जाता है, <clears throat> यहाँ से क्या किया जाता है, सैंपल को कलेक्ट किया जाता है, ठीक है। इसको बोलते हैं सेंट्रल आईवी लाइन से ब्लड सैंपल लेना, ठीक है। क्योंकि ये बड़ी आर्टरी है तो इसलिए यदि इंडिविजुअल में सेंट्रल लाइन अगर डाली हुई है ऑलरेडी, तो उस कंडीशन में ही उस आर्ट, उस जो ट्यूबिंग है उस ट्यूब से अपन क्या करेंगे, सैंपल ले लेंगे, ठीक है। तो कोई स्पेसिफिक इसमें कोई अंतर नहीं है कोई विशेष, ठीक है। Same as peripheral IV blood sampling, खाली साइड का फ़र्क है कि अपन पेरिफेरल में तो पेरिफेरल आर्टरी ले रहे थे, वेन ले रहे थे, जबकि यहाँ क्या कर रहे हैं अपन, जो सेंट्रल लाइन है वहाँ से अपन सीधा ब्लड कलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान में रखनी है, only aware about ask the patient to turn head away from the site, then gentle aspiration perform. कि इंडिविजुअल को बता देना है कि जिस साइड से अपन सैंपल ले रहे हैं, ठीक है। मैं आपको वापस चित्र के अनुसार बताता हूँ, ठीक है। चित्र डायग्राम थोड़ा सा गंदा बन सकता है लेकिन आप समझ जरूर जाओगे। ये है अपनी, ये अपना हार्ट हो गया, ठीक है। ये क्या है, सबक्लेवियन आर्टरी है, सबक्लेवियन वेन है, ठीक है। इस सबक्लेवियन वेन से अपन क्या कर रहे हैं, सैंपल को एस्पिरेट करें। तो पेशेंट को बोलेंगे, तो इस साइड से मान लीजिए मेरा राइट साइड है, ये मेरा लेफ्ट साइड है, ठीक है। तो यहाँ से अपने को क्या करना है, सैंपल लेना है। तो पेशेंट को बोल देंगे टर्न द हेड, हेड को क्या करना है, अपोजिट डायरेक्शन में टर्न कर लेना है, बस इतना ही करना है, ठीक है। ताकि ये जो वेन है ना, ये वेन अपने को क्या हो जाए, विजिबल हो जाए आराम से, ठीक है। यहाँ की जो वेन है सबक्लेवियन वेन, बस इतना ही बोलना है। और सारा का सारा procedure same to peripheral IV line. चलिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं, नेक्स्ट अपना टॉपिक इसी इस चैप्टर में, that is activated partial thromboplastin time. अब सारी की सारी LABORATORY वैल्यू, वैल्यू दे रखी है, सारी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा डिटेल में दे रखी है, लेकिन जितनी काम की है वो सारी की सारी चीज़ें मैंने कलेक्ट कर ली है, ठीक है। तो इसको देखना और पीडीएफ को मैच करना। NCLEX SAUNDERS की पीडीएफ जो है वो नाइन्थ एडिशन जो है अभी लेटेस्ट वर्जन, उसके साथ में इसको मैच करते हुए पढ़ना। जितनी चीज़ें मैंने बताई वही सारी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए एक्टिवेटेड पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन टाइम ये क्या है, <clears throat> ये जो है नॉर्मली कितना होता है, ट्वेंटी टू थर्टी सिक्स सेकेंड होता है, ठीक है। ये नॉर्मली क्या होता है, twenty two thirty six second activated partial thromboplastin time. Thromboplastin मतलब थक्का जमने का टाइम कितना होता है, ब्लीडिंग हो रहा है किसी पर्टिकुलर लोकेशन पे और वहाँ पे कितनी सेकंड में एक्टिवेटेड पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन जो है वो कलेक्ट होगी, ठीक है ना। उस एक तरह से वो क्या करेगी, एक तरह से वो जो लूज क्लोट होता है, लूज क्लोट को फॉर्म करेगी। तो वो टाइम कितना होता है, बीस से छत्तीस सेकंड। अब मान लीजिए ये टाइम यदि मान लीजिए बढ़ गया, पचास सेकंड हो गया या एक मिनट तक हो गया, इसका मतलब उतने टाइम तक ब्लीडिंग होता रहेगा, ठीक है। ब्लीडिंग कम टाइम में तुरंत स्टॉप हो जाना चाहिए था, इतनी सेकंड इस टाइम के अंदर सेकंड, अ, जो स्टॉप है वो हो जाना चाहिए था, लेकिन यदि ये टाइम बढ़ गया तो इसका मतलब उस इंडिविजुअल को ब्लीडिंग कोई ना कोई प्रॉब्लम है ब्लीडिंग से संबंधित, ये ध्यान में रखना, सीधा सा मतलब ये, ठीक है। अब देखिए एक क्वेश्चन हमेशा बनता है यहाँ से, वो ये बनता है कि एक्टिवेटेड पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन टाइम जो है जब पेशेंट हिपेरिन ले रहा होता है यानी कि एंटीकोगुलेंट ले रहा होता है तो उस टाइम ये जो टाइम है ये sixty to eighty percent, eighty second तक क्या माना जाएगा, नॉर्मल माना जाएगा। ये अपने को ध्यान में रखना है। यानी कि when patient on heparin therapy the activated time should, uh, two time normal, ठीक है। यानी अपने जो नॉर्मल जो टाइम है उससे नॉर्मल टाइम से दो टाइम, दो गुना टाइम तक नॉर्मल माना जाएगा, ठीक है ना। मान लीजिए बीस है तो हिपेरिन ले रहा है तो चालीस सेकंड तक ये क्या माना जाएगा, नॉर्मल माना जाएगा, ये ध्यान में रख लेना बस। चलिए नेक्स्ट प्रोथ्रोम्बिन टाइम, ये क्या है, पीटी, ये भी क्लोट से रिलेटेड ही है। जितना अपने तेरह क्लोटिंग फैक्टर्स है उन्हीं से रिलेटेड प्रोथ्रोम्बिन टाइम होता है, थक्का, थक्का बनने से संबंधित टाइम होता है ये भी, ठीक है। पीटी अलग अलग क्लोटिंग फैक्टर उसके नाम के आधार पर ये टाइम दिया हुआ है। तो पीटी नॉर्मली कितना होता है, नौ से चौदह सेकंड होता है, यानी प्रोथ्रोम्बिन जो है उसका फॉर्मेशन नौ से चौदह सेकंड में होना, हो जाना चाहिए था, ठीक है। लेकिन अब ये क्वेश्चन क्या बनता है कि जब पेशेंट वारफेरिन थेरेपी हो तो उस, उस टाइम पे जो पीटी है ये सोलह से बीस सेकंड तक नॉर्मल माना जाएगा, क्योंकि वारफेरिन क्या है, एंटीकोगुलेंट है, ठीक है। तो इसलिए अपन कह सकते हैं कि patient on warfarin then PT two time normal, तो उस टाइम पे जो पीटी है वो दो गुना तक अपने नॉर्मल रेंज से दो गुना तक नॉर्मल माना जाएगा, ठीक है। चलिए next INR, international normalisation ratio, ठीक है। जनरल ये भी क्लोट से रिलेटेड ही है, थक्का बनने से संबंधित है। नॉर्मल कितना होता है, नॉर्मली आईएनआर होता है एक, ठीक है, इसके आगे कोई मात्रक नहीं है, कोई सेकंड वगैरह कुछ भी नहीं है, ठीक है ना, ये ध्यान में रखना आप। आप ये मत सोचना कि इसके आगे कुछ लगाया नहीं है आपने मात्रक, ये एक, ये कुछ नहीं है इसके आगे, ठीक है। तो नॉर्मली आईएनआर जो है ये होता है एक। अब पेशेंट ध्यान में क्या रखना है अपने को, जब पेशेंट एंटीकोगुलेंट वारफेरिन ले रहा होता है तो उस टाइम जो आईएनआर है वो दो से तीन नॉर्मल माना जाएगा। तो नोट क्या ध्यान में रखना है, पेशेंट ऑन वारफेरिन थेरेपी, जब भी पेशेंट वारफेरिन थेरेपी पे हो तो आईएनआर जो है ये दो गुना तक, टू टाइम तक नॉर्मल माना जाएगा, ठीक है। चलिए अब दो इंपॉर्टेंट पॉइंट और ध्यान में रख लेना है, कौन कौन से, बीटी ब्लीडिंग टाइम कितना होता है और क्लोटिंग टाइम कितना होता है। तो ब्लीडिंग टाइम तीन से छः मिनट होता है नॉर्मली, और क्लोटिंग टाइम जो है वो क्लोट बनने का टाइम जो है वो तीन से आठ मिनट तक नॉर्मली होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपन चलते हैं, सारी की सारी लेबोरेटरी वैल्यूज दे रखी है आगे। नेक्स्ट है प्लेटलेट काउंट। इस सीक्वेंस के आधार पे मैंने जैसे NCLEX में सीक्वेंस है वैसे ही मैंने नोट्स बनाई है, ठीक है। तो प्लेटलेट काउंट कितनी होती है नॉर्मली, 1.5 लाख टू 4 लाख पर एम एम क्यूब, ये नॉर्मल प्लेटलेट काउंट होती है, ठीक है। प्लेटलेट का दूसरा नाम क्या है, थ्रोम्बोसाइट्स, ठीक है, थक्का बनने से रिलेटेड होती है ये। इंक्रीज डब्ल्यूबीसी, बीच में ये डब्ल्यूबीसी का रेफरेंस दिया हुआ है, ये वाला पोर्शन अलग से है, प्लेटलेट इतना ही था, डब्ल्यूबीसी की बात हो रही है बीच में। तो इंक्रीज डब्ल्यूबीसी, ठीक है, हालांकि डब्ल्यूबीसी काउंट भी आएगी, जनरली मैं बता देता हूँ आपको, आगे है दी हुई है चार हज़ार से ग्यारह हज़ार, ग्यारह हज़ार पर एम एम क्यूब, ठीक है, ये नॉर्मल डब्ल्यूबीसी काउंट होती है। अब लेकिन, लेकिन ध्यान में क्या रखना है, इंक्रीज डब्ल्यूबीसी इन्फेक्शन में इंक्रीज होती है और डिक्रीज डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी कम कब होती है, कीमोथेरेपी पे हो जब पेशेंट, ल्यूकेमिया में हो, ल्यूकेमिया में तो अब आप सोचोगे कि अब इंक्रीज डब्ल्यूबीसी बढ़ जाती है, ठीक है, बढ़ती नहीं है ल्यूकेमिया में। कौन सी डब्ल्यूबीसी बढ़ती है, इमेच्योर डब्ल्यूबीसी बढ़ती है, न कि मैच्योर ल्यूकोसाइट्स बढ़ती है। ल्यूकेमिया जो है इसमें ल्यूकोसाइट बढ़ती है लेकिन इमेच्योर ल्यूकोसाइट बढ़ती है, ठीक है ना, मैच्योर ल्यूकोसाइट नहीं बढ़ती है, तो ये ध्यान में रखना है। ल्यूकेमिया में भी क्या होता है, जो मैच्योर डब्ल्यूबीसी है वो डिक्रीज हो जाती है और जो इमेच्योर डब्ल्यूबीसी है वो बढ़ जाती है, अब नॉर्मली सेल ग्रोथ होने लगता है, उसको अपन बोल देते हैं अपन ब्लड कैंसर, ठीक है, तो ये ध्यान में रखना है। नेक्स्ट डीआईसी, डिसएमिनेटेड इंट्रावेस्कुलर कोगुलोपैथी, उसमें भी क्या होता है, डब्ल्यूबीसी काउंट डिक्रीज होता है। और नेक्स्ट है हेमरेज, यदि ब्लीडिंग हो रखा है तो उस कंडीशन में भी डब्ल्यूबीसी घट जाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब एक बीच में आ गया बॉक्स नंबर 10.2, ये इसमें दिया हुआ है। तो इस बॉक्स के अनुसार एच बी जनरली मेल में कितना होता है, चौदह से अठारह ग्राम पर डीएल, फीमेल में बारह से चौदह ग्राम पर डीएल। H C T haematocrit level male में कितना होता है, अच्छा एच सी टी क्या चीज़ है, एच सी टी है ब्लड का कंसंट्रेशन, गाढ़ापन, ठीक है। तो कंसंट्रेशन मेल में कितना होता है, बयालीस से fifty two fifty two percent और फीमेल में होता है thirty seven to forty seven percent. चलिए नेक्स्ट एक टेबल और दे रखी है दस पॉइंट तीन इंपॉर्टेंट है, इसको भी अपन ने नोट किया है। लिपिड के बारे में दिया हुआ है, तो कोलेस्ट्रॉल जो है वो जनरली सीरम कोलेस्ट्रॉल की बात हो रही है, less than two hundred M G per D L होता है। H D L high density lipoprotein more than sixty M G per D L होता है। L D L low density lipoprotein less than hundred M G per D L होता है। और ट्राइग्लिसराइड जो है ये कितने होते हैं, मेल और फीमेल में अलग अलग है। मेल में है forty to one sixty M G per D L और फीमेल में thirty five to one thirty five M G per D L. ये कंप्लीट हो गया लिपिड प्रोफाइल। चलिए नेक्स्ट ग्लूकोज स्टडी। ग्लूकोज की regarding F B S fasting blood sugar कितना होना चाहिए, फास्टिंग स्थिति में जब अपन भूखे हो उस दौरान सत्तर से एक सौ दस एम जी पर डी एल होना चाहिए, ठीक है। और यदि ये fasting more than one twenty six हो जाए तो उसको अपन बोलेंगे डायबिटीज़ मेलाइटिस। जबकि H B A one C ये भी एक प्रकार का ग्लूकोज का ग्लूकोज का टेस्ट है जो कि अपने को थ्री टू फोर मंथ पहले का ग्लूकोज बताता है अपने ब्लड में। ये जनरली लेस देन 5.7% होना चाहिए, यदि यहाँ तक है तो नॉर्मल है, और यदि छः से ज़्यादा हो गया इस मतलब इसका मतलब इंडिविजुअल को डायबिटीज़ मेलाइटिस है। चलिए next renal function test, serum creatinine generally कितना होना चाहिए, zero point six to one point five, NCLEX में वन पॉइंट टू भी दे रखा है, लेकिन अपने यहाँ पे एन वन पॉइंट फाइव तक नॉर्मल माना जाता है, ठीक है। ये ये वैल्यू NCLEX की है, ये ध्यान में रखना। Zero point six to one point two M G per D L होता है सीरम क्रिएटिनिन नॉर्मल लेवल, लेकिन अपन इंडियन कल्चर में अपने zero point six to one point five M G per D L तक नॉर्मल माना जाता है। देन ब्लड यूरिया नाइट्रोजन, ठीक है, कितना होता है blood urea nitrogen, ten to twenty M G per D L, ठीक है, ये नॉर्मल होता है। यदि यदि इंडिविजुअल को रीनल फेलियर है, रीनल फेलियर है तो उस कंडीशन में ये दोनों जो मात्रक हैं ये प्रायोरिटी पे अपने को डायग्नोज करने होते हैं, ये बढ़ जाएंगे। देन लास्ट में भी चीज़ बच गई आरबीसी। आरबीसी नॉर्मली कितनी होती है, three point five to six point five million per M M cube, जबकि डब्ल्यूबीसी मैंने बताई दी चार हज़ार से ग्यारह हज़ार पर एम एम क्यूब। तो इस प्रकार से अपना जो टेंथ चैप्टर है vital sign and laboratory reference interval यहाँ पे कंप्लीट होता है। धन्यवाद।